हम लेकर आए हैं वेजी पैटीज सब्वे उसके लिए कूप सारी वेजटेबल्स हैं जिसकी हम पैटीज बनाने वाले हैं ये देखे हमने half cup गाजर ग्रेटेड ली हैं ये हमने half cup बीन्स ली हैं इनको भी chopper में किया है ताकि वो अच्छे से mix हो जाएं और half cup ही हमने frozen मटर को boil करके crush कर लिया है और ये half cup हमने प्याज ली है ये एक टेबल स्पून हमने garlic और ginger का paste लिया है और ingredients कितने कितने हैं न मैं आपको बता दूँगी description box में तो आप इसकी चिंता मत कीजिए जबी description box में जाएं और चेक कीजिए ये दो cup हमने ठंडे आलू करके उनको grate कर लिया है ताकि पानी मौशेर उसमें ना हो ये हमने कुछ मसाले लिये हैं ये बाद में डालने वाले हैं जीरा पाउडर है अमचूर है और ये आपका धनिया पाउडर है उपर से हमने लिया है ये काला नमक सफेद नमक और ये काली मिर्च पाउडर और ये चाट मसाला तो कितना कितना डाला है ना वो मैं आपको बताती हैं ये ली है हमने हरी मिर्च एक हरी मिर्च को बारी काट यह ज़िए ऊप्षीनल है, अगर आपके बच्चे नहीं खाते हैं तो ना डालने, यह मैंने रीड क्रॉम्स लिए हैं आप आगे पीछे की ब्रेड का बना सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप फिर इसको फ्रेश भी ग्राइंड कर सकते हैं यह आमने सलरी बनाई है, सलरी बनाने के लिए आपको हाफ कप मैदा, हाफ कप कॉन फ्लॉर और पानी लगेगा, आधा कप पहले डाल दीजे, फिर थोड़ा-थोड़ा डाल कर आप देख लीजे, इसमें मैंने थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, वन पिंच और वन पिंच ही म आपको बनाई और पाद में दिखाती रहोंगि 첫 нормal में तयर पहले लिए आटि साह ke teakस और हभी तक और आप मिली मिली लेक्षाकटे पाट्र और उसमें यह देउना में फीदया वे मिली में साइबकर कर रहे हैं मदें उसमें ठीन्वाज प्रोगी यह पीस्टी आप सब और अगर आप गार्लिक नहीं खाते हैं तो आप अवाइड कर सकते हैं, उनली जिंजर ले सकते हैं, इसको सौटे करेंगे, अब हुम डालेंगे इसमें प्याज, कटा हुआ प्याज, मिक्स करेंगे अच्छे से, इनको, प्याज को मिक्स करेंगे, और इसका पानी सूखने तक ना हम इसको भूनेंगे प्याज को, प्याज का मश्चर सूख गया है, अब हम डाल रहें इसमें बीन्स, सबसे पहले हम बीन्स को एक मैट के लिए ऐसे सौटे करेंगे, कुछ क्जापन और पानी सुख जाए, सबसे पहले बीन्स और फिस गाज़ डालें तक गाज़ को भी हम मिक्स करेंगे, और इजे के बिल्कुल पानी सूखना शुरू हो गया है, अब इसमें पानी नहीं दिख रहा है ज्यादा, और साथी साथ इसको कुछ सेकिंग्स करने के उसके पर हमने कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है और यह मटर डाल दी है इनको दो इसके करते हैं mix कि और यह जो मसाले हमने रखे न काला नमक काली मर्च पाउडर क्यों सब हम अभी इसमें डाल देंगे और इसको mix करेंगे और साथ ही डाल देंगे हम यह आलू का मसाल आलू मतलब ग्रेटी डालू और यह मिक्शर भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से बहुत अच्छा यह टेस्टी लगता है और आप नमक वगरा ना टेस्ट करके देख लें अभी तो मैंने नाप की आपको बताया अगर कम जादा आप खाते हैं तो चेक करके एड़ कर सकते हैं और अगर आपको कम खाना है तो स्किप्ट कर सकते हैं अतना पॉर्शन यह देखे अब यह मसाला ना ऐसे हो गया है सुखा कोई मौश्टर नहीं है अब इसमें जो हम बचे हुए यह है ना गैस को आफ कर दिया है धनिया पाउडर यह सब हम इसमें डाल देंगे और क्वांटिटी ना मैं नीचे लिख दोंगी डेस्क्रिप्शन बॉक्स में और भी मिक्स करते हैं अच्छे से ना यह देखे हमने वन फोर्थ कप ब्रेड ट्रम लिया है और थोड़ा थोड़ा ना हम इसमें डाल के मिक्स करेंगे इसका ना कोई यह नहीं है कि यह इतना ही डालना है आपके आलू में कितना मोईस्टर है आपके सब्जियों में कितना यह कर लेगा और टिक्की आपको बना के देखना है और सबसे बड़ी बात है कि जब आप टिक्की बना लिए आपको लग रहा है कि यह मोईस्टर ठीक है फिर भी आप एक डीफ्राई करके लेखिए अगर वह विखर रही है तो आप थोड़ा सा ब्रेड क्रम और डाल दीजे औ और फिर उसको बनाईए यह देखिए मैंने वन फोर्थ कप इसमें और एड कर दिया है ड्रेड क्रम यानि यह काफी सारा विक्षर है और जब आपके हाथ में ऐसे चिपके ना देखिए यह चिपक नहीं रहा है जब हम बना रहे थे तो यह ऐसे चिपक रहा है तो गलत है औ अब हम इसकी चोटी-चोटी टिक्की जो आपको शेप चाहिए ना उस तरह की टिक्की बना कर रख लेते हैं चारो तरक से मिक्स करके फिर आपको दिखाते हैं तो यह देखिए हमने चोटी-चोटी टिक्की बना ली है और मैं यह आपको बताओं यह 9 टिक्की बनने के तो आप उससरी के से जतनी छोटी बनाएंगे र बाइट में आई कि पने लगाएंगे तो यह हमारी है है शजरी सब से पहले हम इसमें डब करेंगे टिक की ठीक है आप के हाथ गंडे तो इसलिए आप रखेंगे इसमें और इसको वापस उपर से टैप करेंगे तो इससे क्या है आपके हाथ चिपकेंगे नहीं चारो तरफ से ऐसे धुमारते हुए ऐसे टैप करतेंगे इसको तो यह देखे जब यह ऐसे हो जाएगी तो बहुत क्रिस्पी बनेगी तो हम है इसको तेल में मीडियम होट ऑइल हमको रखना है बहुत ज़्यादा दरब नहीं रखना तो इस तरह से हम सारी टिक्कीस में डालते जाएंगे और बनाते जाएंगे आप बनाकर रख सकते हैं पहले बनाकर रख लीजे और फ्रेट डाल दीजे यह देखे तो यह फटने के कोई चांची नहीं है ध्यांचे आपको करना है यह देखे इसको हम ऐसे पलट लेंगे यानि हमारी जो टिक्की है वो पर्फेक्ट है बिल्कुल भी फटी नहीं है तो मीडियम होट आईल पर आपको इसको फ्राई करना है यह देखे हमने इसमें यह निधारने के लिए रख दी है यह देखे तेल सब निकल गया इनका कितन बढ़िया कलर आया और नीचे हमारी दूसरी सिक रही है तो आप इस तरह से इनको सेखे बहुत बहुत यमी यह लगती है आप अकेले स्नैक्स में भी इनको खा सकते है पैटिस बनने के बाद आप हमें सॉसेज और यह लेके इनको असंबल करना है ठीक है मैंने यह हॉट इसको हाफ-ाफ कट भी कर सकते हैं तो यह भी एक आइडिया है कैसे बनाना है सब्वे कटेश लाने के लिए हमने चीज लिए हैं दो लेट्र स्लीव ली है ब्लेक ओलिव्स ग्रीन ओलिव एक टोमैटो अनियन रिंग ले लिये हैं और कुकुम्बर को स्लाइस कर लिया है यह हमने लिए है वीबा की थाउसें डाइलेंड सॉस यह मस्टर्ड सॉस है यह स्वीच चिली सॉस है आप सॉसिस ना सॉसिस और वेजिस आप जो चाहें डाल सकते हैं क्योंकि आपने देखा होगा ना चॉइस होती है अपनी अपनी अब हम इस पे डाल देंगे थोड़ा सा सॉ सॉसॉजं को सब्सक्राइब भाइर्ल करते हुआ आप कट करें और यह जो शॉसेज है इनके साथ आप मैय यूज कर से हैं व्र्यू जय नहीं टाल जियू डाल सकते हैं personrajई हमने चीज के स्लास कुनग crystalline टिकोना कट श्यूप थैप गरे मैं कि आपarzी सों श昨 श्युन खोट ताकि थोड़ा सा मैल्ट हो जाए यह हमने केवल 20 सेकंड के लिए माइक्रो किया है तो आप देखो इसमें यह अच्छे से चिपक गया है अब हम इसमें रखेंगे यह लेट्व स्लीव्स नहीं है तो आप पता को भी ले सकते हैं कुकुम्बर स्लाइसेज ओनियन स्लाइस और यह टिक्की टुमैटो स्लाइस ऐसे लगा देंगे हम पहले टुमैटो स्लाइस लगाएंगे ठीक है हमने कैप्सिकम के भी कुछ रिंग्स काट लिये हैं यह भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है कैप्सिकम से कि अब हम लगा रहे हैं thousand island sauce sources की आपकी चॉइस है vegetable, sauces, quantity यह सब आपकी चॉइस है फोड़ी सी हम इसपे लगा रहे हैं mustard sauce यह अब हम डालरहे हैं sweet chili, optional है आप चाहें तो डालिए नहीं तो skip कर सकते हैं यह सब वीबा की सॉसेज हैं बहुत टेस्टी होती हैं कोई प्रोमोशन नहीं है बता रही हूं कि मैं यूज करती हूं ग्रीन ओलिव्स ब्लैक ओलिव्स जैसा आपको पसंद है वो डालिए बंद कीजिए इसको इसको हमें थोड़ा सा न टिक्की को इनको प्रेस करना पड़ेगा ऐसे यह सेंबल कर सकते हैं क्योंकि यह उंचा हो जाता है बहुत सारी वेजी होती है टिक्की होती है इसको पैक करके न थोड़ा दबा देंगे से और बस रेडी है हमारे सब पे ग्रीन वेजी का पैटी के साथ तो आए इसको सब करते हैं कर दो आए इसको सब करते हैं